नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश और आप देख रहे हैं टेक्निक ज्ञान चैनल। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज फिर से यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ xiaomi Mi 7 में मतलब और क्या यहाँ पर निकल के आया था। काफ़ी दिन हो गए मुझे xiaomi mi 7 का वीडियो बनाए हुए, शायद आप में से काफ़ी लोगों ने वो वीडियो देखा था, लेकिन हो सकता है इतने दिन के बाद कुछ यहाँ पर बदलाव हो गए होंगे, तो शायद देख लें क्या क्या यहाँ पर बदलाव हुए हैं। तो इसी के बारे में इस वीडियो में फिर से यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन आपको मिल जाता है, जब अगर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उसके सामने मिलता है नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन, उसे भी प्रेस कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं xiaomi Mi 7 वाले वर्जन के बारे में। जैसा कि हमने कल वाली न्यूज़ में बात की थी कि अभी जो है xiaomi का इसे लॉन्च करने का कोई इरादा तो नहीं है, लेकिन हो सकता है लॉन्च हो भी जाए। MWC 2018 event अभी भी चल रहा है, उसके अंदर लॉन्च कर दिया जाए। बाकी 2-3 बार और ये चलने वाला है इसी साल में, तो कभी ना कभी तो लॉन्च हो ही जाएगा। तो कुछ और जो है स्पेसिफिकेशन इसकी अलग हटके निकल के आई है यहाँ पर, उनकी बात इस वीडियो में कर रहे हैं। तो सीधे सीधे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। 5.9 और 6.1 के यहाँ पर रूमर्स चल रहे हैं कि डिस्प्ले होने वाली है, फुल HD जो है डिस्प्ले होगी या फिर फुल HD plus display यहाँ पर आपको मिलने वाली है। नो बेजल डिस्प्ले में आपको मिलने वाले हैं, मतलब 100% बॉडी टू जो डिस्प्ले रेटियो है वो यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया, कोई रेटियो आपको यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। इसके अंदर 2160 बाई 1080 पिक्सल जो है डिस्प्ले के ग्राफिक्स यहाँ पर या फिर पिक्सल्स जो है यहाँ पर बताए जा रहे हैं। 18:9 वाले भी काफ़ी सारे रूमर्स यहाँ पर निकल के आ रहे हैं। और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास जो 5 वाला प्रोटेक्शन है ये थोड़ा सा कंफर्म है यहाँ पर कि डिस्प्ले के ऊपर आपको मिल जाए। नेक्स्ट यहाँ बात करें तो इसमें CPU की, तो इसमें जो है Qualcomm Snapdragon 845 जो अपकमिंग CPU है, जिसके काफ़ी सारे चर्चे अभी भी चल रहे हैं, वो इसके अंदर आपको मिल सकता है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सपोर्ट करेगा। और उसी के चलते जो है शायद MIUI 10 वाला वर्जन जो है xiaomi ने निकाला, उसके ऊपर मैंने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें आप जाकर देख लें क्या क्या जो है वो काम यहाँ पर हमें करके देने वाला है। तो टॉप 5 फीचर्स जो है उसके मैंने उस वीडियो में बताए हैं। GPU इसमें Adreno 540 की बात हो रही है या फिर कुछ नया GPU बना के इसमें लगाए, वो कंफर्म यहाँ पर नहीं है। सारे के सारे जो रूमर्स यहाँ पर चल रहे हैं। 6 GB और 8 GB दो अलग अलग वेरिएंट हो सकते हैं इसके अंदर, और 3-4 वेरिएंट यहाँ पर हो सकते हैं मेमोरी को लेकर, मतलब 128 GB, 256 GB, 512 GB और 64 GB अलग अलग वेरिएंट यहाँ पर हो सकते हैं। MIUI 10 best जो है इसके अंदर निकल के आएगा, जो कि 8.0 Oreo के ऊपर यहाँ पर बनाया गया है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सपोर्ट करता है MIUI 10, फिर से यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। Dual SIM और डुअल स्टैंड बाई वाला सिस्टम जो इसमें आपको मिल जाता है। Nano SIM होने वाली है दोनों, और प्लस एक मेमोरी कार्ड यहाँ पर आप डाल सकते हैं। शायद कुछ रूमर्स के हिसाब से 512 GB तक का आप मेमोरी कार्ड इसमें सपोर्ट करा सकेंगे और 4G दोनों सिम यहाँ पर सपोर्ट कर लेंगे। कुछ ये भी निकल के आया है। कैमरा की बात करें तो इसमें काफ़ी अलग अलग रूमर्स हैं। एक है 19 + 20 megapixel rear camera, 16 + 16 megapixel rear camera, 20 + 20 megapixel का रियर कैमरा। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी अलग अलग रूमर्स निकल के आ रहे हैं। अलग अलग वेबसाइट की बात करें तो किसी के ऊपर 20 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा बताया गया है, किसी के ऊपर जो है 8 मेगापिक्सल ड्यूल कैमरा बताए जा रहे हैं, किसी के ऊपर 16 मेगापिक्सल, किसी के ऊपर 13, किसी के ऊपर 12। अपनी अपनी सब राय जो है यहाँ पर दे रहे हैं। लेकिन कैमरा सेटअप जो है मैं आपको बता देता हूँ काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर निकल के आएगा। आगे बात करें थोड़ी सी कनेक्टिविटी की तो VoLTE का सपोर्ट जो इसमें आपको मिल जाएगा। जैसे कि जियो की सिम डालने के बाद हमें जो है जियो 4G voice वाली एप्लीकेशन वहाँ पर डालनी पड़ती है, तो इस मोबाइल में शायद ना डालनी पड़े। Dual-band Wi-Fi की इसमें बात हो रही है, अगर ये निकल के आता है तो ये आपको एक कनेक्टिविटी करने में या फिर वाईफाई कनेक्टिविटी करने में काफ़ी मतलब मदद करने वाला है। अगर आप क्रोमकास्ट वगैरह करते हैं वाईफाई के थ्रू, काफ़ी हाई स्पीड से क्रोमकास्ट कर पाएंगे Dual-band Wi-Fi के साथ। Bluetooth 5.0 ये भी लेटेस्ट वर्जन है ब्लूटूथ का, तो डेटा ट्रेवलिंग में भी आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आसानी होने वाली है इसके साथ। अब IR blaster की भी काफ़ी सारी वेबसाइट के ऊपर बात हो रही है। कोई वेबसाइट बोलती है नहीं है, कोई बोलती है 100%, लेकिन ज़्यादातर वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर मतलब देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि लगभग 90% चांसेस हैं इसके कि IR blaster जो है xiaomi Mi 7 के अंदर xiaomi देगा, क्योंकि काफ़ी दिन से कोई चर्चे इसके भी नहीं चल रहे हैं और अभी भी जो है xiaomi launch करने की कुछ बात नहीं कह रहा है, तो थोड़ा सा टाइम यहाँ पर और लेने वाला है। तो 3 से 6 महीने तक आप लगा के चलिए, इतना टाइम जो है xiaomi और ले लेगा यहाँ पर इसके चलते। तो ये भी देखते हैं आने के बाद। तो 90% चांसेस हैं IR blaster के बारे में। मैं आपको बता देता हूँ, अलग अलग वेबसाइट के ऊपर छानबीन करने के बाद मुझे सिर्फ यही न्यूज़ निकल के सामने आई। सीधी सी बात, आयरिस स्कैनर की भी बात हो रही है काफ़ी सारी वेबसाइट के ऊपर, मतलब इसके अंदर एक आयरिस स्कैनर मिलेगा जो कि आपकी आंखों की जो पुतली है उसे स्कैन करके इस मोबाइल को अनलॉक करने वाला है। अब ये निकल के आता है तो ये मोबाइल मतलब इसकी प्राइस यहाँ पर बढ़ती चली जा रही है, सीधी सी बात है। तो देखते हैं। और इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पर बताया जा रहा है, डिस्प्ले के अंदर माउंटेड यहाँ पर आपको मिलेगा। सेकंड फ़ोन या फिर थर्ड फ़ोन हो सकता है जिसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर आपको डिस्प्ले के अंदर मिले। USB type C ये तो मतलब नॉर्मल आजकल हो चुकी है, लेकिन जो क्वालकॉम की क्विक चार्जिंग है और वायरलेस चार्जिंग है वो दोनों इसमें आपको मिलने वाली है। मतलब वायरलेस चार्जर भी इसके साथ आने वाला है और अडेप्टर वाला चार्जर जो कि केबल USB के साथ लगाया जाता है वो भी इसमें आपको मिलने वाला है। दोनों चार्जर आपको यहाँ पर मिलेंगे जो कि फास्ट चार्जिंग को यहाँ पर सपोर्ट करने वाले हैं। नेक्स्ट बात करें बैटरी की, तो बैटरी जो है इसमें 3900 के भी रूमर्स हैं और 3500 के भी रूमर्स हैं और 4300 के भी रूमर्स हैं। अब इनमें से कौन सी बैटरी होगी ये तो कंफर्म नहीं है, हो सकता है ऊपर नीचे भी हो जाए।
अभी अलग अलग वेबसाइट के ऊपर देखने के बाद मतलब ये अलग अलग कुछ कैटेगरी बैटरीज की यहाँ पर निकल के आई हैं। प्राइस जो है सारी की सारी वेबसाइट को देखने के बाद मैंने बीच का यहाँ पर हिसाब किताब निकाला है, लगभग 30,000 रुपये के आसपास प्राइस हो सकती है। कहीं पर 27 बताई जा रही है, कहीं पर 29 मतलब 1000 प्राइस बताई जा रही है, कहीं पर 33,000 प्राइस बताई जा रही है। तो एक वेबसाइट के ऊपर तो 37 यहाँ पर बता दी थी, लेकिन अभी अलग अलग मैंने बता दिया आपको। लेकिन मैं आपसे भी यहाँ पर जानना चाहूँगा कि आपके हिसाब से इसकी प्राइस जो है कितनी होनी चाहिए इतनी स्पेसिफिकेशन के साथ। इसके अंदर आइरिस स्कैनर भी है, मतलब डिस्प्ले के अंदर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी है, सब कुछ जो है मज़ेदार इसके अंदर दे दिया गया है। वीडियो आपने पीछे तक देख लिया है। अब प्राइस जो है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे सब्सक्राइब बटन मिल जाता है। आशा करता हूँ वीडियो में आपको काफ़ी मज़ा आया होगा, तो वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें अपने फ्रेंड्स को, ताकि उन्हें भी पता चले हम भी आते हैं इस प्लेटफार्म के ऊपर। अगर आपका कोई सवाल है, कोई सुझाव है, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे बता सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।